Hello friends, welcome back to my channel stitching by Rangrez. आज की इस वीडियो में हम babywintercap की कटिंग और स्टिचिंग करेंगे। ये मैं एक साल के बच्चे के लिए बना रही हूँ और कपड़ा मैंने स्ट्रेचेबल लिया है। तो ये देखिए, चार पीस मैंने इस शेप में कट कर लिए हैं। इसकी लंबाई साढ़े दस इंच है और चौड़ाई आठ इंच है और कपड़ा जो है वो स्ट्रेचेबल है। अब इस तरीके से एक पीस को डबल फोल्ड करके यहाँ डेढ़ इंच और आधा इंच का मार्क लगा ले और इसकी कटिंग कर लें। इसी तरीके से मैंने चारों पीस की कटिंग कर ली है। अब एक पीस को दूसरे पीस पर इस तरीके से रख कर यहाँ पर सिलाई लगा लें। तो ये देखिए, हमने सिलाई भी लगा ली है। अब ये देखिए, जो हमने चारों पीस पर कट लगाया था वहाँ पर हमें इस तरीके से सिलाई लगा लेना है। चारों पीस पर हमें सिलाई लगा लेना है। ये हमने सिलाई लगा ली है। अब दोनों कपड़ों की सीधी साइड अंदर की तरफ करते हुए कपड़े को एक के ऊपर एक रख देना है इस तरीके से। अब यहाँ पूरे पर हमें सिलाई लगा देना है और यहाँ से तीन इंच जितना हमें छोड़ देना है। तो ये देखिए, हमने पूरे पर सिलाई लगा दी है और यहाँ से हमने इतना हिस्सा छोड़ दिया है। अब यहाँ से हम इसे पलट देंगे। देखिए, हमने इसे पलट दिया है यहाँ से। अब यहाँ ऊपर से हम इस पर सिलाई लगा देंगे। ये देखिए, हमने यहाँ पर भी सिलाई लगा दी है। अब इसे इस तरीके से पकड़ के एक हिस्से को हमें इस तरीके से अंदर की तरफ कर देना है। ये देखिए, हमारा babywintercap बनकर तैयार है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.